नमस्कार दोस्तों जनसुलब पुस्तिकाल है कि इस मंच पर मैं गीत चतुरवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं और आज इस मौके पर हम इकठा हुए है यहाँ पिछले कुछ दिनों से एक कारिकरम चल रहा है समारोह चल रहा है याद करना श्रद्धान जली स्मरान जली हिंदी के बहुत बड़े लेखक मंजूर एहते शाम उनकी याद में जब भी आप मेंसे किसी को ये लगे कि मेरी आवाज आप तक पहुँच रही है सही तरीके से पहुँच रही है तो मुझे सूचना देने के लिए यहाँ पर एक कमेंट लिख दीजेगा क्योंकि फेस्बुक लाइव का एक सिस्टम ये है कि मेरे बोलने और आपके लिखने के बीच लगबग पचास सेकेंड्स का अंतर हो जाता है यानि आप कमेंट करेंगे उसके पचास सेकेंड्स बाद मुझे यहाँ दिखाई देगा ये एक अंतर होता है तो मैं यह मानूं कि मेरी आवाज आप सभी तक पहुँच रही हैं जनसुलब पुस्तिकालई के इस मंच पर मैं गीत चतुरवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं यहाँ एक स्मराजली श्रधान जली याद करने का कारिकरम कुछ दिनों से चल रहा है हंदी के कई सनाम धन्य लेककों ने यहाँ शिर्कत की है मन्जूर इहतिशाम हिंदी के बड़े लेखक, मखबूल लेखक, मशुहूर लेखक उनकी स्मृति में पिछले दिनों हमने उन्हें कुरोना से खो दिया था उन्हें याद करते हुए कुछ बाते हैं, कुछ यादे हैं मैं यहाँ आपके साथ शेयर करूँगा और एक संख्शिप्त वक्त भी होगा मेरा यह, ज्यादा समय में आपका भी नहीं लूँगा कम समय में अपनी बात कहने की खोशिश मन्जूर इहतिशाम मन्जूर इहतिशाम हिंदी के बड़े लेखक थे सूखा बर्गत और दास्ताने लापता जैसे उपन्यासों के लिए वो हमेशा याद किये जाएंगे हाल ही में कोरोना ने जिन लोगों को हमसे चीना है उनमें से एक मन्जूर भाई भी थे मन्जूर भाई हम सब लोग प्यार से उन्हें यही कहते थे क्योंकि पुरा भौपाल यही कहता था और भुपाल क्या? कमो बेश पूरा हिंदी समाज ही उन्हें यही कहता था मनजूर भाई लेकिन मैं शुरुवात में उन्हें मनजूर भाई नहीं कह पाया वो मुझसे उम्र में दो गुने थे या शायद उससे भी ज्यादा थे सो भाई बोलते में मुझे बड़ा अटपटा लगता था एक तो इतने बड़े दिगज लेखक उपर से हम उनको भाई बोलें कैसा तो भी फील होता था मेरे भीतर का ये संकोच दूर किया एक दूसरे दिगज ने यानि राजकुमार केस्वानी ने मनजूर एहतेशाम और राजकुमार केस्वानी दोनों जिगरी यार थे दोनों साथ साथ जीए और कमोबेश साथ साथ मरे एक ही जैसी चीजों और एक जैसे आदर्शों के लिए जीते रहे और मरे भी तो एक जैसी तकलीफ, एक जैसे लक्षणों वाली, एक जैसी बीमारी से मरे मैं अगर किसी एक की कहानी कहूंगा तो उसमें दूस dual का जिक्र होना लाजिमी होगा क्योंकि मेरी जिन्दगी में दोनों एक दूसरे में गड़ मड़ हैं। मन्जूर रहते शाम को मैंने किशोरा वस्था में ही पढ़ना शुरू कर दिया था। सुखा बर्गत की बड़ी चर्चा होती थी और मुंबई की दुकानों में राजकमल पेपर बैक्स की वो छोटी सी किताब आसानी से मिल भी जाती थी। तमाम पत्रिकाएं पढ़ता था। मन्जूर भाई की बहुत कम चीज़ें छपती थी लेकिन उनका चर्चा हमेशा बना रहता। किसी ने किसी बहाने कहीं ने कहीं उनका नाम जरूर पढ़ने में आ जाता था। बरसों पीत गए। मैंने मुंबई छोड़ दी। कई शहरों में घूमते हुए मैं भोपाल पहुँच गया। वो 2005 का समय था। मैं दैनिक भासकर में काम करता था। राजकुमार केसवानी हमारे संपादक हुआ करते थे। एक दिन मैंने देखा कि केसवानी जी के कमरे से एक सज्जन निकल के जा रहे हैं। उंचे, तंदुरुस्त, चाड़े, सुन्दर, वेल ड्रेस्ट, ब्लू डेनिम का जैकेट, ब्लू डेनिम जीन्स, वाइट टी शर्ट और सिर पे ब्रिटिश न्यूजबाय कैप वो जो छोटी वाली होती थी। देखते ही मैं पैचान गया कि अरे, ये तो मन्जूर रहते शाम हैं। ये मन्जूर रहते शाम थे ना, कि इस्वानी जी ने एकदम ख़डूस अंदाज में, तम अपने चिर परिचित अंदाज में पूछा, क्यों, तम को क्या करना हैं। मैंने कहा, मैं उनका बहुत बड़ा फैन हूँ। कि इस्वानी जी दरहसल बहुत शरारती व्यक्ती थी, आंक वांक नचा के बोले, उन्हीं के फैन बनोगे, हमारे नहीं बनोगे। मैंने कहा, सर, फैन तो आपका भी हूँ, लेकिन मनजूर एहतेशाम का फैन बरसों से हूँ। वो बोले, हाँ, जो गय वो मनजूर भाई ही थे, और तुम क्या, हम सभी लोग उनके फैन हैं। मैंने कहा, सर, अगली बार आएंगे, तो जरा मुझे भी मिलवा दीजिएगा, मेरा बड़ा मन है उनसे मिलने का। केश्वानी जी बोले, अगली बार क्या, अभी बुला देते हैं। नीचे तक ही पहुँचे होंगे। ये कहके उन्होंने फोन उठाया। मैंने कहा, नहीं नहीं, अच्छा नहीं लगेगा, ऐसे मत कीजिए, अगली बार आराम से बुलाईएगा, ऐसे मत कीजिए। केश्वानी जी हसने लगे, अपने बिलकुल उसी अंदाज में हसने लगे। बुले, वैसे एक बात बताओं तुमको, मन्जूर भाई तुमको जानते हैं, मैंने उन्हें बता रखा है कि तुम अब भोपाल आ गए हो, ये सुनके तुम एगदम चकित रह गया, बहुत खुश हुआ। मेरे पास जनाने लायक कुछ भी नहीं था, उसके बाद भी मन्जूर रहते शाम मुझे जानते थे, ये सुनना अच्छा लगा था, बहुत अच्छा लगा था, किसी भी नौजवान लिखक को अच्छा लगेगा, लेकिन केसवानी जी तो केसवानी जी थे, इतना सबर बोपाली अंदाज में बोले, हमा यार मन्जूर भाई कहां पहुँचे, रस्ते में हैं, तो भाई मिया एक बार कल फिर दर्शन देंगे, आपको किसी से मिलवाना है, बिल्कुल, राचकमार केसवानी के अंदर एक खास बात ये थी, कि बोपाल उनकी जुबान पर रहता थ और मन्जूर एक खास बात थी, तो उनकी इस बाचीत के बात इस तरह मेरी मुलाकात मन्जूर एक शाम से हुए, बिल्कुल वी आईपी टाइप के मुलाकात, अगले दिन केसवानी जी के केबिन में हम तीनों बैठे हुए थे, मुझसे थोड़ी देर तक बाचीत की शोले के सुर्मा भुपाली के बाद मैंने पहली बार किसी को इतनी भुपाली बोलते वे देखा था, मुझे तो भुपाल पहुंचे वे बमुश्किल दो महीने हो रहे थे, बहुत सारी बातें तो मेरे सिर के उपर से गुजर रही थी, बाजे वाली गनी, जुमेराती अजार, सुल्तानिया, घोडा नकास, जैसे तमाम शब्द मेरे कानों में बूँज रहे थे, कुछ चीजों को मैं जानता था, कुछ चीजों को पैचान भी नहीं पा रहा था, लेकिन इस पूरी चर्चा में, जो सबसे मज़ेदार बात थी, वो था रस, दोनों की बातों से रस टपक रहा था, किस से बाजी का रस, भोपालियत का रस, पुरानी दोस्ती का रस, महपत का रस, कितना प्यार करते थे दोनों एक दूसरे से, और आपस में खूब गालियां बगते थे, और ऐसी क्रियेटिव टाइप की भोपालियां, मैं सुनके हैरान था, वो मास्टर म बदन का एक गाना है न, हैरत से तक रहा है, जहाने वफा मुझे, तुमने बना दिया है, महबत में क्या मुझे, तो मैं बिलकुर वैसी हैरत के साथ, दोनों की महबत को ताक रहा था, एक तरफ मेरे मेंटॉर बैठे थे, राजकुमार केसवानी, अंतराष्ट्री ख्याती क के पत्रकार, जिन्होंने भोपाल गैस तरास्ती से पहले ही ये न्यूस ब्रेक कर दी थी, कि कुछ दिनों में यहां गैस डिजास्टर होने वाला है, दूसरी तरफ मेरे हीरो, मन्जूर एहतेशाम, हिंदी के सर्वश्रेष्ट लेखकों में से एक, मैं ओवर्वर्ण था, क प्रिष्वानी जी ने मेरे सामने इतनी बार मन्जूर भाई, मन्जूर भाई बोला, कि ये संबोधन मेरी जबान पे चड़ गया, मन्जूर भाई, तक से मैं भी उन्हें मन्जूर भाई कहने लगा, लोग कहते हैं कि मन्जूर एतिशाम अंतर मुखी थे, बिल्कुल सही बात है, लोग कहते हैं कि मन्जूर एतिशाम बहुत कम बोलते थे, ये भी बिल्कुल सही बात है, लेकिन एक चीज जो सबसे महत्वपूर्ण है, कि इन सब चीजों के बाद भी वो यारों के यार थे, वो अपनी तरफ से बढ़कर आपसे दोस्ती नहीं करेंगे, लेकिन अगर आपने उनसे दोस्ती कर ली, तो वे उस दोस्ती को enjoy करेंगे, और लपक के enjoy करेंगे. मन्जूर एहतेशाम के लेखन में एक टटकी किस्सा गोई है, वो दास्तान गोई जैसी नहीं है, वो भुपाल की पटिया बाजी या बैत बाजी नहीं है, वो विज़ैदान देथा या काशिनाच सिंग जैसी फ्लैमबॉयंट किस्म की किस्सा गोई नहीं है, लेकिन एक उस दिन पहली मुलाकात के बाद मुझे ये बात बहुत अच्छी तरह समझ में आ गई कि ये किसा गोई किसी आस्मान से नहीं आई है बलकि उस संस्कृति से आई है जिसमें वो पले बढ़े हैं उन महलों से आई है जिन में भी घूमे फिरे हैं ये भोपाल से आई है कुछ लेखक ऐसे होते हैं जिनके भीतर से उनका शहर बोलता है उनके लिखेवे पन्नों से उनका शहर जांकता है मन्जूर एहतेशाम के भीतर भोपाल बोलता था और वो ऐसा चाहते भी थे और इसी लिए वो उन लेखकों के प्रती एक खास लगाव रखते थे जो अपने लेखन के भीतर अपने शहर को दर्ज करते चलते हो जैसे जेम्स जॉयस और उनका डबलिम जैसे काफका और उनका प्राग जैसे नजीब महफूज और उनका कैरो जैसे औरहान पामुक और उनका इस्तामबुल जी हाँ, मन्जूर एहतेशाम को हमें लेखकों की इसी परंपरा में रखके देखना चाहिए मन्जूर भाई, पुराने समय से खोब पैदल चलते थे और बहुत बारीक बारीक चीजों को अब्जर्व करते थे और बहुत पढ़ते थे सिर्फ अपने साथ के लेखकों को नहीं सिर्फ महान लेकों को नहीं बल्कि बिल्कुल नए उभरते हुए लेकों को भी पढ़ते थे यही नहीं, पढ़के उनके साथ समवाद भी करते थे जैसे मैं अपनी ही बात बताओं तो 2005 में भौपाल में उने से मुराकात की उनके साथ एक अच्छा समय गुजारने के बाद 2006 में में पंजाब चला गया और तब मेरी पहली कहानी पहल में प्रकाशित हुई सामंत आंटी की लड़कियां उसकी बहुत चर्चा हुई तब क्या होता था कि पत्रिका में आपका टेलिफोन नंबर भी च्छाप दिया जाता था कमोबेश अब भी यही हाल है तो क्या होता था कि रचना चपने के बाद आपकी कोई प्राइवेसी बचती ही नहीं किसी को अगर आपको गाली देनी है तो सीधे फोन लगा के दे देगा किसी को अगर आपकी तारीफ करनी है तो वो भी फोन लगा देगा तो मुझे भी बहुत फोन आते थे तो मैं कई फोन से परिशान भी होता था लेकिन ऐसे तमाम हालात में भी कुछ फोन पाकर आप खुश होते हैं कुछ लोगों का फोन पाकर के आपको खुशी महसूस होती है उन्हीं मेंसे एक कॉल था मनजूर एहतेशाम का उनसे वैसे भी बात होती रहती थी लेकिन कहानी छपने के बाद उन्होंने एक विशेश फोन किया और एक घंटे तक कहानी के बारे में बात करते रहे मैं तो यही जान करके खुश हो रहा था कि मनजूर एहतेशाम ने मेरी कहानी पढ़ी है 2006 की बात क्या जरूरत थी उनको पढ़ने की भाई न भी पढ़ते तो भी उनका कुछ थोड़ी बिगड़ता लेकिन उन्होंने पढ़ी और पढ़के फोन पे चर्चा की 2006 से 2009 के बीच मेरी 6 कहानिया छपी और हर बार मनजूर भाई का प्रतिक्रियात्मक फोन मुझे जरूर आया हमारे बीच ऐसे भी बात होती रहती थी लेकिन कहानी छपने के बाद जो बातचीत होती थी वो थोड़ी खास होती थी ये बात मैं यहां क्यों बता रहा हूं सिर्फ इसलिए बता रहा हूं कि ध्यान दे मनजूर भाई नए लेकिकों पर भी बारीक निगाह रखते थे और ये सिर्फ मेरा अनुभव नहीं है बलकि मेरे जैसे कई नौजवान लेकिकों का अनुभव है कि मनजूर भाई उनके उपर बहत बारीक नजर रखते थे अगर मन्जूर भाई को आपकी रचना पसंद आ गई है तो वो आपको इतला भी देंगे और आप पर निगाह भी रखेंगे लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो सलाह और मार के दरशन का एक बड़ा सा बोरा खीच के आपके सिर पे दे मारेंगे और आप उसके बोज तले दब जाएं नहीं वो ऐसा बिलकुल नहीं करते थे बलकि एक लेखक के रूप में वो आपकी इंडिविज्वालिटी को स्पेस देते थे आपकी वयक्तिकता का सम्मान करते थे लेखक शैली के भीतर वो कहते थे आपने जो कुछ लिखा है वो आपका सेलेक्शन है आपकी च्वाइस है आपने जो प्लॉट लिया है जो ड्रामा क्रियेट किया है वो आपकी च्वाइस है आपने जो शब्द चुने है वो आपकी च्वाइस है लेखन और जिन्दगी च्वाइस से चलते हैं आप अच्छी च्वाइस बनाओ, अच्छा सेलेक्शन करो, आपकी लाइफ अच्छी होगी उसी तरह अच्छा सेलेक्शन करोगे, आपका फिक्षन अच्छा होगा आपको जिन्दगी भर अपनी choices को अपग्रेट करने की ज़रूरत होती है जब मन्जूर एतेशाम किसी लेखक से ये बातें कहते थे तो दरसल वो इसकी कहानी के बारे में सलाह नहीं देते थे बलकि पूरी लेखन विधा के बारे में एक सलाह बन जाती थी मन्जूर भाई जिग्यासु स्वभाव के थे आजकल क्या लिख रहे हो, क्या पढ़ रहे हो, कौन सा नया सिनेमा देखा इन सब चीजों के बारे में वो बेहत कुछ सुकता और मधुरता से बात करते थे हम दोनों की पसंद मिलती जुलती थी, हमारा स्वभाव मिलता जुलता था इसलिए हम दोनों जल्दी ही एक धरातल पर आ गये थे हम दोनों को दोस्तोवस की बेहत पसंद था हम दोनों Brothers Karmazov के बारे में कहीं बार बात करते थे हम दोनों Lydia Davies और Claris Looker की चरचा करते रहते थे Saul Bellow के बारे में चरचा करते रहते थे Saul Bellow का एक Novel था Seize the Day ये Novel उन्हें बहुत पसंद था हम दोनों खुद को एक Postmodern Writer की तरह देखते थे हम दोनों ही alienation की theme पे काम करते थे इसलिए हमारे बीच post-modern तक्नीकों को लेकर काफी बात होती थे और इस बाचीत का लाब मुझे मिलता था मन्जूर भाई अंतर मुखी थे लेकिन एक बार अगर आप उन्हें सही तरीके से छेड़ दें एक बाद सही चाभी घुमा दें तो वो बहुत अच्छी तरह बोलते थे और लगातार बोलते थे जैसे आपने पियानों के किसी सही कार्ड को छू दिया हो ऐसे संगीत मई तरीके से बोलते थे मन्जूर भाई जैसे दास्ताने लापता के बारे में उनसे जो बाचीत हुई थी वो मुझे अभी भी याद आती है दास्ताने लापता उनका सबसे सुन्दर और सबसे परिपक्वा उपन्यास है अंग्रेजी में अनुवाद हुआ जेसन गुरूने बाउम और उल्रिक स्टार्क ने अनुवाद किया टेल अफ मिसिंग मैन इस किताब ने उनकी कीरती सरहत पार पहुँचाई और इस तरह पहुँचाई कि उनकी मृत्यों के बाद अभी हाल में पिछले सक्ता नियू यॉक टाइम्स ने एक औबिच्वरी छापा उन्हें याद करता हुआ एक लेक प्रकाशित किया कितने सुन्दर और सराहना के लायक बात है मन्जूर भाई इतने बड़े लेखक थे कि वे ये सारी चीजें डिजर्व करते थे तो जनाब हम कह रहा है थे कि दास्तान लापता के बारे में हमारी कई बार बात होती थी और वो बादचीत मेरे लिए बहुत यादगार बादचीत है इस कहानी का जो मुख्य किरदार है जमीर एहमद वो थोड़ा अजीब है वो खास किसम के personality disorder से जूज रहा है उसमें एक sense of alienation है यानि अपनों के बीच रहते हुए भी वो परायपन का बोध कर रहा है भारतिय समाज में एक मुस्लिम व्यक्ति को ये alienation कई बार फील होता है कि अपने देश में रहते हुए भी उसे लगता है कि उसके साथ पराय जैसा व्यवहार किया जाता है या वो कुछ पराय लोगों के बीच आके बैठ गया है ये बोध वैसे तो मनजूर भाई के पूरे साहिते में है लेकिन दास्ताने लापता में ये खास तोर पर दिखाई देता है और तीसरी जो सबसे बड़ी चीज इस किरदार में है वो है अनैतिक होने का बोध 1984 की वो मनहूस रात जब भोपाल में गैस लीख हुई थी और एक खतरनाक मनजर बन गया था और अंतराश्ट्री अस्तर पर बदनाम एक डिजास्टर हुआ था उस रात जमीर एहमेद नाम का वो चरित्र एक वेश्या के साथ सो रहा था जब उसे पता चलता है कि रात इतनी बड़ी तरास दी हुई इतने सारे लोग मारे गए हैं तब वो एक अजीब किस्म के नैतिक बोध में चला जाता है नैतिकता और अनैतिकता का ये द्वंद्व जमीर एहमेद को एक एंटी हीरो बना देता है दास्ताने लापता का नैक एक एंटी हीरो है और ये बात ये मुद्दा हमारी बाचीत के केंदर में उसके आसपास घूमता रहता था एंटी हीरो मन्जूर एतिशाम के तमाम नायकों में एक हलकी सी नकारातमकता होती थी जो उसे एंटी हीरो बनाती थी मैंने उनसे पूछा क्या ये दोस्तों इसकी के कारण है Crime and Punishment का Raskul Nikov एंटी हीरो है The Pajas tätä का नायक एंटी हीरो है ब्रदर्स कर्मा जोव में एंटी हीरो के लक्षन है और आपके यहां भी हैं। तो क्या सच में इसका और आपके सारे उपन्यासों का दोस्तोवस्की के साथ कोई रिष्टा बनता है। तो वो हस पड़े, जोर से हसे। उन्होंने एक बहुत दिल्चस्प बात भूली इसके ब दुनिया का पहला पोस्ट मॉडर्न राइटर था। उन्होंने कहा कि देखो जब तक जेम्स जॉइस का मॉडर्निजम नहीं आया था। टी एस एलियट और फ्रांस काफका का मॉडर्निजम नहीं आया था। दुनिया चेखोवियन नैरेशन को एंज्वाय कर रही थी। पहले ही दोस्ट वच्की के लेखन में पोस्ट मॉडर्न गुण दिखाई देने लगेते हैं। इसलिए बीस्वी और एकीस्वी शताबदी के कई पोस्ट मॉडर्न राइटर ना चाहते वे भी अंजाने ही दोस्ट वच्की के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। ये एक बहुत लेकिन मनजूर एहतेशाम जैसे लेखक, बाकाइदा अपने जहन में इस बात को लेकर चल रहे थे और ये सब करते हुए वो कहीं से कोई दावा नहीं करते थे, कोई हला नहीं करते थे। आगे आने के लिए उन्होंने कभी अपने बगल वालों को धक्का नहीं दिया। आल भोपाल जैसे शहर में रहते हुए भी वो तमाम दंद फंद से दूर रहे। उनका अपना कोई गैंग नहीं था। उनकी लिखी हुई किताबें ही उनका एक मात्र गैंग है। मन्जूर रहते शाम किसी के भरोसे नहीं कड़े हैं। अपनी किताबों और लेखन के बदावलत खड़े हैं। पूरी विनम्रता के साथ कड़े हैं। पूरी द्रडता के साथ कड़े हैं। विनम्र होने का अर्थ ये नहीं है कि वो लुन्ज पुन्ज थे या उनका कोई स् करना वो गैर जरूरी समझते थे तहजीब से भरा हुआ शालीन सलीकेदार जीवन और वैसा ही लेखन हिंदी में ऐसे लोग दुरलब हुए कुछ-कुछ अग्यें ऐसे थे निर्मल वर्मा ऐसे थे कुवर नरायन ऐसे थे और मन्जूर इहतिशाम ऐसे हुए अग्यें में तो अच्छी खासी नेतागिरी भी थी निर्मल वर्मा भी बाज दफा मंचों पे खड़े होकर अपने विरोधियों से मोर्चा लेते हुए हमें दिख जाते हैं लेकिन हुआर नरायन और मन्जूर इहतिशाम इनमें तो किसी के प्रति कोई ध्वेश ही नहीं था अपने आलोचकों से भी ये लोग मुस्कुरा के मिलते थे और साहित्ती के ग्रुप फोटों में खड़े होने की भरपूर जगह देते थे अपने आलोचकों के साथ डील करने का ये तरीका बहुत संदर तरीका है कुमर नारायन और मन्जूर एहते शाम से पताने में कितना सीख पाया हूँ लेकिन ये कोशिश मुझे बहुत आकरशक लगती है और जैसे की मेरी आदत है मैं अपनी डायरी में नोट करता चलता हूँ अच्छे लेककों के साथ बात करने के बाद कि उनकी कौन सी अच्छाईया हैं जिनने मुझे अपने जीवन में उतारना चाहिए मैं इन बातों को नोट करता हूँ अपने डायरी में तो अपने नौजवान दोस्तों के लिए मैं वो लिस्ट शेयर करना चाहता हूँ जो मैंने मन्जूर भाई से सीखते हुए उनसे बात करते हुए बनाई थी मैं सारी बाते नहीं शेयर करूँगा लेकिन कुछ चुनिंदा बिंदु जरूर बताऊँगा और वे बिंदु इस तरह हैं लेखक के लिए सबसे जरूरी है अनुशासन हर रोज लिखना है यानि हर रोज लिखना है नमबर दो आपका लिखा हुआ शब्द फाइनल नहीं है आपको बार बार उसके पास जाना है उसको जाचते रहना है नमबर तीन एक लेखक के रूप में आपको तमाम आलोचनाओं, प्रशंसाओं और निंदाओं को सर्वाइव कर जाना है नमबर चार दुनिया बार बार बदलती है हम भी बार बार बदलते हैं एक लेखक के तौर पर हमें इन दोनों बदलावों पर पारीक नजर रखनी होगी नमबर पांच दूसरों के अच्छाईयों से सीखो उनकी अच्छाईयों पे ध्यान दो खामियों पे ध्यान मत दो तो उदास मत हो वो एक शेर मन्जूर भाई बार बार कहते थे रात जितनी संगीन होगी सुबह उतनी रंगीन होगी तो इस आशावाद को कभी मत छोड़ो तो ये तो होग एक काम की बात जिसे लेकर वो बहुत सक्त थे अनुशासन से भरे हुए लेकिन निजी जिन्दगी में नर्म दिल, सहेंशील मेरे लिए तो वो टेडी बेर जैसे थे वैसे ही गोलू-मोलू, प्यारे से, खिलाने जैसे मैं जब भी उनसे मिलता था, उनसे गले लगता था और उसके बाद उनके पेट पे गुदगुदी करता था और ये बोलता था कि आप मेरे लिए खिलाने हो और वो इस बात पर बहुत हसते थे, कहते थे खिलाना हूँ, तो खेलो मेरे साथ क्या हो, खेलो, फिर हम बातें करने लग जाते थे अपने बातों से, अपने शब्दों से खेलने लगते थे ये सब बातें मैं आज याद कर रहा हूँ बहुत दुख के साथ याद कर रहा हूँ ये बहुत खराब समय चल रहा है लोग ऐसे बिछुड रहे हैं जैसे पतज़ड में दरखतों से पत्ते गिरते हैं कोरोना के कारण मेरे पिताजी की मृत्य हुई जो मेरे सबसे अच्छे दोस्त है कोरोना के कारण राजकमार केशवानी की मृत्य हुई जो मेरे सबसे आदरनियों बुजर्ग थे कोरोना के कारण मन्जूर एहतेशाम का निधन हुआ जो मेरे प्रियलेखक, सखा और भाई थे मन्जूर भाई और भी डंबना है कि मैं इन तीनों के अंतिम दर्शन नहीं कर पाया इनकी अंतिम यात्रा का हिस्सा तक नहीं बन पाया मुक्तिबोट के शब्दों में कहूं ये सच में कैसी ट्रेजिडी है नीच मन्जूर भाई और राजकमार केशवानी दोनों के पसंदीदा शायर एक ही थे इजलाल मजीद उनका एक शेर दोनों ही अक्सर कोट किया करते थे आज इस मौके पर वो शेर याद आता है शेर है कोई मरने से मर नहीं जाता देखना वो यहीं कहीं होगा मन्जूर ए तिशाम और राजकमार केशवानी इसी शेर से याद करते हैं, दोनों मर के भी मरे नहीं हैं, दोनों कहीं नहीं गए, लेखक कहीं नहीं जाता, वो हमारे आसपास रहता है, हमारी किताबों से जागता है, हमारी लाइबरेरी में सोता है, हमारे लिखे गए शब्दों के बीतर जागता है, हमारे बोले गए शब् के बीतर मुस्कुराता है हमारी किताबों में एक अनलिखे अध्याई की तरह हमेशा दर्ज रहता है तो इन ही बातों के साथ मैं अपना ये वक्तव यहीं पर बिराम लेता हूं समाप्त करता हूं मनजूर रहते शाम राजकुमार के स्वानी और इनकी पहाने इस पूरे दौर में हम जितने लोगों से विदा हुए बिना अलविदा कहे मौका भी नहीं मिला हम लोगों को अलविदा कहने का ऐसे तमाम लोगों के प्रति अपनी शब्दान जली श्रद्धान जली आदरान जली प्रस्तुत करते हुए इस संग्शिक्त वक्त अब्यको मैं यहीं पर विराम देता हूं नमस्कार